ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक जुलाई से 31 जुलाई यानि की आपकी राशी के जुलाई 2022 के महीने के महाराशी फल के बारे में की जुलाई 2022 का महीना आपकी राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किनकिन चीजों से इनको फाइदा होगा किनकिन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की बहत पपुन जानकारी हम आपको देंगे और साथ इस वीडियो के अंत में हम आपको कुछ छुपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने इन दिनों को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले भगवान शनीदेव के शक्षे भक्त इसे वीडियो को एक लाइक अभी कर दें कमेंट स्पोक्ष में जैश शनीदेव अवश्य लिग दें जिससे भगवान शनीदेव का शिद्वाद आप कुछी दे प्राप्त हो सकी और शाथ शाथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करें जिससे समय समय पर शिप्रकार की महत्पपुन गैनवर्दक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए एक जुलाई से 31 जुलाई यानि की जुलाई 2022 के महीने का यह महत्पपुन समय दोस्तों यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते पूरी करने में आपको आनन्द आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तों साथिसाथ यह समय भग्य उन्नती के सुब अफसर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अटका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परन्तु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तों यह समय विद्धार्तियों की पिर्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्शकता है तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपूर्ण सूचना भी आपको मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तों साथ साथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से सम्मंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुस नुमा वातावरन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजे पाने के लिए भी परत्न सील रहेंगे दोस्तों साथ साथ पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अठके हुए थे वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होनी की संभवना है किसी रिष्टिदार से संबंदित कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसे सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता महत्पपून लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धिमता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तो साति सात यह समय कुछ लोग आपकी आलोचना वे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्ता रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध योगदान रहेगा दोस्तो यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्चक हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वजह से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती ह अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तो साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि कोई आपको भावनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतर रखने की आवशक्ता है भूमी वे वाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सला आवश्य लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस्तों यह समय विद्ध्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान द रखने की आवशक्ता है अन्यता किसी के साथ आपके संबंदी भी खराब हो सकते हैं दोस्तों साथ साथ अपनी भावुक्ता और उदारता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवशक है क्योंकि इसकी वजह से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोशल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथ साथ बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरन शुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के स कोई समझोता आप ना करें दोस्तों साथ साथ यह समय पती पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती हैं इसलिए कुछ समय परिवार के साथ बैठकर समय व्यतित करना माहुल को बहुती शामान ने बना देगा दोस्तों साथ साथ पती पतनी के मध्यें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर वे अध्यन के साथ समझोता आप ना करें परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा किसी बच्चे की किलकारी संबन्दित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुशनुमा वातावरन रहेगा और परिवार प्रसंगता पूर रहेगा दोस्तो बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें तो यह समय वेपार वे कामकाज में कुछ थोसवे महतपपूर्ण आप निरने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगे नौकरी मे किसी प्रकार की गलती होने से अधिकारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तो साथी साथ कारोबार में कड़ी महनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कार्य विस्तार संबंदी योजनाएं कार्य रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस वेक से सभी परिशानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से निकाल लेंगे साथी साथ कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवशकता है किसी बड़े अधिक या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेशा लोगों की दिन चरिया बहुत अधिक व्यस्त रहेगी दोस्तों साथी साथ यह समय व्यपार में विस्तार संबंदी जो योजना पिछले काफी समय से चल रही थी उसके क्रिया निवंत करने का समय आ गया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके ऊपर समय दबाब भी रहेगा दोस्तों साथ साथ यह समय कामकाज को पू सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती है इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तों साथ साथ व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी पारियों का सयोग आपको तानाव मुक्त रखेगा दोस्तो नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हड्डियों में दर्द जैसे समस्याएं रह सकती हैं वर्तमान महा सोल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है स्वास्था आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान तता दिन्चरिया को विवस्थित रखना आपके लिए अति आवश्चक हैं साति सात वायू विकार वे पेट से संबंदित दिक्कतें रह सकती हैं जादा गरिष् सिस्टम भी कमजूर हो सकता है दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप नियमित योग और प्रणयाम का साहरा लें जो आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं इन दिनों आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आप इन दिनों शनिवार के दिन घर पर रोटी बनाकर उस पर सरसो का तेल लगाएं इसके बाद आप उस रोटी को किसी काले रंग के कुत्ते को भगवान शनिदेव क्वेसमन करते हुए खिलादे ऐसा करने से भगवान शनिदेव ब्रसन होते हैं और आपकी सम अस्तमनों कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और साथ शाथ आप शनिवार के दिन नहने के बाद कटोरी में सरसो का तेल लें उसमें आप अपना चेरा देखें ऐसा करने से जीवन की सभी परिसानिया दूर हो जाती हैं और इसके बाद आप इस तेल को किसी जवर्दमंद व्य दीपक जलाएं जो सुमसान इस्थान पर हो और फिर किसी सनी मंदिर में जाकर आप पीपल के पेड़ के पास दीपक जला सकते हैं या फिर भगवान शनिदेव के समीब भी आप दीपक जला सकते हैं वो वी सरसो के तेल का ऐसा करने से आपके जीवन में जो भी सनी से परिसानिया आ रही हैं धन्स संबंदे जो भी परिसानिया आ रही हैं वे परिसाने दूर होंगी और भगवान शनिदेव के किरपा आप पर सदीब बने रहेगी और सात्य साथ आप क्या करें आप सनिवार के दिन भगवान बजरंग बली को सिंदूर और चमीली का तेल भी आपको भगवान बजरंग बली का भी आशिरवाद प्राप्त होता है और सात्य साथ हनुवान चारिसा का पाट करें ऐसा करने से भगवान सुनिदेव के साथ साथ भगवान बजरंग बली का भी आशिरवाद आपको प्राप्त होगा और आपकी जो भी परिशानिया है वे पर प्रिदीम!